प्रेस्ट लॉड आज हमारे लिए मनन का विशे संद्मधी के सुसमचार से हैं थ्याइबीज पसंग्याएं एक सिलेगा स्विर्क राज उस भूमिधर के सद्रश है जो अपनी दाखभारी में मजदूरों को लगाने के लिए बहुत सबायरे घर से निकला उसने मजदूरों के साथ एक दिनार का रूजाना तेखिया और उन्हें अपनी दाखभारी भीजा लगबग पहले पहर वह बाहर निकला और उसने दूसरों को चौक में बेकार खड़ा देख कर कहा तुम लोग भी मेरी दाखभारी जाओ मैं तुमें उचित मजदूरी दूँगा और वे वहाँ गए लगबग दूसरे और तीसरे पहर भी उसने बाहर निकल कर ऐसा ही किया वह एक घंडा दिन रहे फिर बाहर निकला और वहाँ दूसरों को खड़ा देकर उनसे बोला तुम लोग यहाँ दिन भर क्यों बीकार खड़े हूं उन्होंने उतर दिया इसलिए कि किसी ने हमें मजदूरी में नहीं लगाया उसने उनसे कहा तुम लोग भी मेरी दाखभारी जाओ संधिया होने पर दाखभारी के मालिक ने अपने कारिंदे से कहा मजदूरों को बलाओ बाद में आने वालों से लेकर पहले आने वालों तक सब को मजदूरी दे दो जब वे मजदूर आए जो एक घंडा दिन रहे काम पर लगाए गए थे तो उन्हें एक-एक दिनार मिला जब पहले मजदूर आए तो वे समझ रहे थे कि हमें अधिक मिलेगा लेकिन उन्हें भी एक-एक दिनार ही मिला उसे पाकर वे कहते हुए भूमिधर के विरुद बुन-बुनाते थे इन पिछले मजदूरों ने कैवल घंडे बर काम किया तब भी आपने इने हमारे बराबर मना दिया जो दिन बर कढ़ोर परिष्ट्रम करते और धूब सैते रहे उसने उनमें से एक को यह कहते हुए उत्तर दिया भाई मैं तुमारे साथ अन्याई नहीं करता हूँ क्या तुमने मेरे साथ एक दिनार नहीं तै किया था अपनी मजदूरी लो और जाओ मैं इन पिछले मजदूर को भी तुमारे जितना दीना चाहता क्या मैं अपनी इच्छा के अनुसार अपनी संपती का उपयोग नहीं कर सकता तुम मेरी उदारता पर क्यों जलते हूँ इस प्रकार जो पिछले हैं अगले हो जाएंगे और जो अगले हैं पिछले हो जाएंगे क्रिसमे प्यारे भाई और बहनों कुछ महीने पहले मैं आप सबों के साथ में इन वचनों पर मनन चिंतन किया था फिर से प्रभू यही वचन हमारे सामनिया जो हमारे ध्यान के लिए लेकि आए हैं तो क्या इसका जो मनन करने का तरीका बदल जाएगा बिलकुल नहीं लेकिन एक नजरिया एक नई नजरिया हमेशा प्रभू का वचन हमें प्रदान करता है आप सबों से पहले भी कहा हूँ मज़ूर चौक यह कहानी आज भी 2000 वर्ष पूर्व जैसे था वेसे ही है मज़ूर चौक पर आप चले जाओगे आप सुबा से लेकर शाम तक वहाँ पर लोग खड़े आपको दिख पाएंगे सुबा जाओगे तो बहुत सारे लोग दुपर जाओगे तो उससे कम लोग और शाम चार बजे भी जाओगे वहाँ पर लोग खड़े मिलेंगे वे उन लोगों के प्रती रूप है जिने उस दिन काम कुछ नहीं मिला पेरे भाई और बैनों वचनों को सुनते समय अक्सर लोग यही पुछते कि क्या प्रभू पच्छपाद करता है जो एक ही घंटा काम किया उने भी एक दिनार मिला चाहिद हमारी नजरिये में हमारी दृष्ठी में यह पच्छपाद जैसे हमें लग सकता है लेकिन एक अलग नजरिया भी है कि प्यारे भाई और बैनों जो आड़ गंडे काम किये जो एक गंडे काम किये दोनों को बराबरी का जो व्याई होता है जो आड़ गंडे काम किया उनको भी उतने पेसे की जरूरत है जो एक गंडे काम किया उन्हें भी उतने पेसे की जरूरत है दोनों को अपना घर जो पालना है तो शायद प्रभू की जेनरोसिटी प्रभू का विचार हम यहाँ पर देखते हैं जिसके बारे में विस्त्रे दुरूप से मैं पिछली बार बताया था आज मैं एक नई और सोच आप सबों की सामने रखना चाहूंगा वो यह है प्यारे भाई और बैनों, अक्सर हम लोगों को जज़ करते हैं बेबुनिया तरीके से हम लोग बड़े हार्श रूप से रूडली लोगों पर जज़ करते हैं अक्सर हम यह जानने की कोशिश नहीं करते हैं कि विक्ति किस प्रकार के हालातों से गुजरते हैं उनकी परिस्थिदी कैसी है, उनके हालात कैसे हैं उस पर हम जरा भी नजर नहीं डालते हैं हम हमारी नजर ये से सब को जज़ करते हैं जैसे आज के वचनों में जज़ किया गया है यहां पर आड़ गंडे जो काम किये उन्हें भी और जो एक गंड़ा जो काम किये उन्हें भी एक नजर से जज़ करने की हमारी जो कोशिश है प्यारे भाई और बेहनों ये वही सुभाव है जहांपर हम लोग सबको यूँ ही उनके परिस्थिया ना जानते हुए भी जज़ कर बेढ़ते हैं तभी तो प्रभु कहते हैं जज़ नोवन किसी का भी न्याई ना करो तुम पर भी न्याई नहीं किया जाएगा प्यारे भाई और बेहनों जज़ नोवन यूशाल नाट बी जज़ क्योंकि हम सब के परिस्थिया अलग है परिप्रेक्ष अलग है संस्कृतिया अलग है हमारी जरूरतें अलग है हमारी मजबूरी अलग है तो इसलिए जब हम अगर इंतमाम चीज़ों को नहीं जानते हैं तो किसी को भी जज़ करने का हक हमारे पास नहीं है जैसे मैंने कहा आड गंडे जो विक्ति काम किये है उनकी भी जरूरत एक है जो एक घंडे जो काम किये उनकी भी जरूरत एक जैसे है एक समान है तो इसलिए दोनों को एक जैसे हम जज़ नहीं कर सकते हैं तो इसलिए बाज हो जाईए आप दूजों को जज़ ना कीजिए आप जब तक आप उनकी परिस्तियां हालातें, संस्कार और उनकी मजबूरियां न जानते हूं हमें ज़ज करने का कोई हक नहीं है आज के वचनों में प्रभू हम सब से यही कहना चाहते हैं कि ज़ज नोवन और यू शाल नाट बी ज़ज़